आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Group 17 के टॉप 15 Assertion reason और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किए थे Group 17 के नियर अबाउट 64 MCQs। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। हमारा फर्स्ट Assertion reason का क्वेश्चन है, fluorine exist only in minus one oxidation state. Fluorine जो है वो माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में ही एग्जिस्ट करता है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, असर्शन हमारा सही है। आगे बढ़ते हैं, रीजन क्या दिया है इसका। इसका रीजन ये कह रहे हैं कि fluorine has sp2 sp5 configuration, क्योंकि माइनस वन में ये इसलिए एग्जिस्ट करता है क्योंकि इसका कॉन्फ़िगरेशन two S two two P five होता है, ठीक है, यानी जनरल कॉन्फ़िगरेशन होता है S to N P five और वैसे कॉन्फ़िगरेशन होता है ये। ये बात बिल्कुल ठीक है, इसका कॉन्फ़िगरेशन ये है, इसीलिए तो ये माइनस वन ऑक्सीडेशन में स्टेट में जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर इसको एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, गेन करेगा माइनस वन में जाएगा, और सेकंड शेल है, थर्ड शेल इसके पास नहीं है, यानी थ्री डी नहीं है, डी सब शेल नहीं है इसके पास, जिसकी वजह से ये माइनस वन में ही स्टे करता है। तो असर्शन भी ठीक है यहाँ पर और रीजन भी असर्शन का राइट एक्सप्लेनेशन है, तो इसलिए हमारा राइट ऑप्शन होगा A. Assertion is correct and reason is correct, और रीजन जो है वो राइट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। आगे बढ़ रहे हैं, वो कह रहा है the fluorine has lower reactivity, fluorine की रिएक्टिविटी कम होती है, ठीक है, fluorine has lower reactivity. Reason F F bond has low bond dissociation enthalpy. उसका रीजन क्या है, क्योंकि जो फ्लोरीन फ्लोरीन बॉन्ड होते हैं उसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी कम होती है। तो fluorine has lower reactivity, fluorine की रिएक्टिविटी कम है, फ्लोरीन कम कंपाउंड बनाता है, और उसका रीजन है कि fluorine has low bond dissociation enthalpy. तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो होगा हमारे पास सी। असर्शन यहां पर करेक्ट है लेकिन रीजन यहां पर इनकरेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, F F bond in F two molecule is weak, यानी फ्लोरीन के मॉलिक्यूल में, एफ टू के मॉलिक्यूल में जो एफ सिंगल बॉन्ड एफ होता है, यानी ये बॉन्ड जो होता है वो वीक होता है, ठीक है, ये बात बिल्कुल ठीक है कि ये वीक होता है क्योंकि इंटर एटॉमिक रिपल्शन होता है जिसकी वजह से ये बॉन्ड वीक होता है। आगे वो कह रहा है कि रीजन दे रहा है F atom is small in size, क्योंकि साइज फ्लोरीन का साइज बहुत छोटा होता है जिसकी वजह से इनके बीच में रिपल्शन बहुत ज्यादा होता है और जिसकी वजह से ये बॉन्ड वीक पड़ता है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, यानी असर्शन और रीजन दोनों राइट हैं, इसलिए यहाँ राइट ऑप्शन होगा A. Assertion is correct and reason is correct, reason is a correct explanation for assertion. Is stronger acid than H C L O three. H C L O four जो होता है एक स्ट्रॉन्गर एसिड होता है, किससे, H C L O three से, ये बात बिल्कुल ठीक है, H C L O four एक स्ट्रॉन्गर एसिड होता है। वो कह रहे हैं रीजन में oxidation state of C L in H C L O four is plus seven and H C L O five, H C L O three में जो प्लस, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव होती है। तो ये बात भी बिल्कुल ठीक है कि यहाँ पर अगर आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो ये प्लस सेवन होगी, यहाँ पर होगा तो यहाँ प्लस फाइव होगा। लेकिन क्या ऑक्सीडेशन, केवल ऑक्सीडेशन स्टेट ही एसिडिक करेक्टर को डिसाइड करती है? केवल ऑक्सीडेशन स्टेट से हम एसिडिक करेक्टर डिसाइड नहीं कर पाते हैं।
हम किस बात पर डिपेंड करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो ऑक्सीजन है, यहाँ पर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, ऑक्सीजन एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, ठीक है। यहाँ पर ऑक्सीजन का नंबर बढ़ गया है और यहाँ ऑक्सीजन का नंबर कम है, जिसकी वजह से जो क्लोरीन है, क्लोरीन जो है, ऑक्सीजन क्या करेगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जब यहाँ चार ऑक्सीजन यानी H C L O four में, आप समझने की कोशिश कीजिए कि H C L O four में फोर ऑक्सीजन है, ये चार ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को पुल करेंगे, खींचेंगे कहाँ से, ओ एच बॉन्ड से, जिसकी वजह से सारा इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा और यहाँ से एच प्लस का निकलना आसान हो जाएगा, क्योंकि यहाँ more, four more electronegative element जुड़े हुए हैं। जबकि H C L O three में तीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जुड़े हुए हैं, तो नो डाउट कि ये वाले ऑक्सीजन भी इलेक्ट्रॉन्स को पुल करेंगे, ओ एच बॉन्ड वाले इलेक्ट्रॉन्स को पुल करेंगे, लेकिन यहाँ के कंपैरिजन में थोड़ा कम पुल करेंगे, क्योंकि यहाँ चार मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर पुल करेंगे और एच प्लस को निकलना आसान करेंगे। जबकि H C L O three में तीन ऑक्सीजन एटम अपनी ओर इलेक्ट्रॉन को पुल करेंगे और एच को निकलने का काम आसान करेंगे। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जहां से easily removal of H plus होता है वो अच्छा एसिड होता है, और H C L O four में चार ऑक्सीजन ऐसे हैं जो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को खींच रहे हैं और एच को निकलने में आसानी हो रही है। तो इसका मतलब क्या है कि असर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, लेकिन रीजन राइट एक्सप्लेनेशन नहीं है असर्शन का। रीजन ये होना चाहिए था कि H C L O four में ऑक्सीजन एक मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है, जो कि H C L O four में चार मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जुड़े हैं जो इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा पुल करेंगे और ओ एच बॉन्ड को वीक करेंगे, जिसकी वजह से एच प्लस का निकलना आसान होगा। तो यहाँ हम ऑप्शन के साथ जाएंगे बी के साथ। Assertion is correct, reason is correct, but reason is not a correct explanation for assertion. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। तो फाइव है chlorine gas bleaches the article permanently, ठीक है, ये बात बिल्कुल ठीक है कि क्लोरीन गैस जो होती है वो आर्टिकल्स को परमानेंटली ब्लीच कर देती है, क्योंकि, अ, क्लोरीन एक बहुत अच्छी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होती है और ये परमानेंटली आर्टिकल्स को ब्लीच कर देती है, ठीक है। और कैसे पा-, करती है, तो ऑक्सीडेशन के थ्रू करती है, किसकी प्रेजेंस में, मॉइस्चर की प्रेजेंस में। अगर क्लोरीन को मॉइस्चर मिल जाए तो वो आर्टिकल्स को ब्लीच कर देता है। बिल्कुल ठीक है, ये असर्शन तो ठीक है। अब रीजन दे रहे हैं C L two is a strong reducing agent. इसका रीजन ये दे रहे हैं क्योंकि क्लोरीन एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो अभी अभी तो बोला मैंने कि आर्टिकल्स को ये ब्लीच करती है क्योंकि ये बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होती है। क्लोरीन जो है वो एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ना कि रिड्यूसिंग एजेंट। तो रीजन तो बिल्कुल गलत है और असर्शन यहाँ बिल्कुल ठीक है, इसलिए राइट एक्सप्लेनेशन होगा इसका सी, यानी असर्शन इज करेक्ट और रीजन इज इनकरेक्ट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। On heating NaCl with concentrated H2SO4, HCl is produced. यानी अगर आप NaCl को हीट करोगे, यानी अगर आप NaCl की रिएक्शन, वो कह रहा है NaCl को आप H2SO4 के साथ हीट करोगे, तो हमें पता है जब हम NaCl को H2SO4 के साथ ट्रीट करेंगे तो Na2SO4 बनेगा प्लस 2HCl बनेगा। तो वो कह रहा है HCl is produce, बिल्कुल ठीक बात है, HCl produce हो रहा है, तो असर्शन तो यहाँ पर ठीक हो गया। आगे हमसे कह रहा है कि Reason, concentrated H two S O four oxidizes H C L to produce C L two. क्या कौन यहाँ पर concentrated H two S O four जो डाला गया है वो क्या कर रहा है, वो एच सी एल को ऑक्सीडाइज कर, कर देगा और एच सी एल को ऑक्सीडाइज करके किसमें कन्वर्ट कर देगा, क्लोरीन में कन्वर्ट कर देगा। तो रिएक्शन में तो हमें ऐसा होता दिख नहीं रहा है, तो इसका मतलब रीजन तो बिल्कुल गलत है और असर्शन यहाँ बिल्कुल ठीक है, तो राइट ऑप्शन होगा हमारा सी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की ओर। क्वेश्चन नंबर 7 है H I can not be prepared by the reaction of K I with concentrated H two S O four, यानी एच आई हाइड्रोजन आयोडाइड नहीं बन पाता है किसकी रिएक्शन से, reaction of K I with concentrated H two S O four, यानी अगर के आई की reaction H two S O four से करें तो एच आई फॉर्म नहीं होता है। ठीक है, ये असर्शन में कह रहा है और ये बात बिल्कुल ठीक है, नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि एच आई इसलिए नहीं बन पाता है कि जो आई है, अगर हम यहाँ पर आई की बात कर रहे हैं, ये जो आई है आयोडाइड आयन है यहाँ पर, ये आयोडाइड किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, आई टू में कन्वर्ट हो जाते हैं, आयोडीन में कन्वर्ट हो जाते हैं, इसलिए वो एच आई नहीं बनाते हैं। रीजन दे रहा है वो concentrated H two S O four oxidizes H C L to produce C L two. Concentrated H two S O four जो होता है वो क्या करता है, वो ऑक्सीडाइज कर देता है एच सी एल को सी ओ टू में। देखो जी ये बात गलत है, नो डाउट कि यहाँ concentrated H two S O four जो है वो क्या कर रहा है, एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो ऑक्सीडाइज करता है, लेकिन वो एच सी एल को ऑक्सीडाइज नहीं करता सी एल टू में, बल्कि वो के आई को, आयोडाइड को आयोडीन में ऑक्सीडाइज करता है, और आयोडाइड को आयोडीन में ऑक्सीडाइज करने की वजह से वो एच आई नहीं बनाता। यहाँ पर एच आई नहीं बनता, यहाँ बनता है आयोडीन। तो ये रीजन जो है वो गलत है, असर्शन यहाँ ठीक है, तो राइट ऑप्शन होगा सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर 8 की ओर बढ़ते हैं। F two is strong oxidizing agent, F two एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये बात बहुत ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है। रीजन वो दे रहे हैं क्योंकि इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, इसकी electron gain enthalpy of fluorine is less negative, electron gain enthalpy of fluorine बहुत ज़्यादा लेस नेगेटिव होती है, इसलिए ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो देखिए असर्शन तो यहाँ पर ठीक है कि असर्शन ये बात कह रहा है कि एफ टू एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लेकिन रीजन यहाँ पर गलत है क्योंकि रीजन में क्या होता है कि इसकी जो लो एफ टू की क्या होती है, लो एंथैल्पी होती है। किसकी? लो एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन, क्योंकि यहाँ रिपल्शन बहुत ज़्यादा होता है और एफ एफ बॉन्ड बहुत जल्दी टूट जाता है। डिसोसिएशन एंथैल्पी बोल सकते हैं हम इसको कि यहाँ जो डिसोसिएशन एंथैल्पी होती है एफ टू की वो बहुत लो होती है, जिसकी वजह से एफ टू बड़ी जल्दी टूटता है। और दूसरा रीज़न होता है यहाँ पर एफ टू की हाई हाइड्रेशन एंथैल्पी होती है, यानी पानी के साथ रिएक्ट करने की एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये कारण होता है कि ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो रीज़न बनना है वो ये बनना है कि एफ टू की एंथैल्पी कम और हाई हाइड्रेशन एंथैल्पी ज़्यादा होती है, बॉन्ड एंथैल्पी कम, तो इसलिए हम जाएंगे बी के साथ। असर्शन यहाँ सही है, रीज़न वाली बात ठीक है, लेकिन रीज़न वाली बात असर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की ओर। Fluorine oxidizes water to oxygen, whereas chlorine and bromine react with water to form corresponding hydrohalic and hydrohalous acid. कि क्लोरीन जो है, फ्लोरीन जो है वो पानी के साथ रिएक्ट करके ऑक्सीजन, वाटर टू ऑक्सीजन, ठीक है, यानी फ्लोरीन ऑक्सीडाइज, पानी को ऑक्सीडाइज कर देता है ऑक्सीजन के अंदर, जबकि क्लोरीन और ब्रोमीन पानी को हाइड्रोहैलिक या हाइड्रोहैलस एसिड में कन्वर्ट करते हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि फ्लोरीन जो है साइज छोटा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा और एब्सेंस ऑफ डी सबशेल होता है, इसका नेचर दूसरे एलिमेंट से डिफरेंट होता है अपने ग्रुप के। रीजन वो दे रहे हैं, रीजन कह रहे हैं the reactivity of halogen increases down the group. इसका रीजन ये है क्योंकि ऊपर से नीचे चलते हुए हैलोजन की रिएक्टिविटी बढ़ती है। नहीं जी, इसका रीजन ये नहीं है, इसका रीजन ये है कि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, साइज छोटा होता है, एब्सेंस ऑफ डी सबशेल होती है, जिसकी वजह से ये डिफरेंट बिहेवियर दिखाता है क्लोरीन और ब्रोमीन के साथ। तो यहाँ रीजन जो है वो बिल्कुल गलत है और एसर्शन यहाँ बिल्कुल ठीक है, तो इसलिए हम जाएँगे सी के साथ। Assertion is correct and reason is incorrect. आगे बढ़ रहे हैं एसर्शन की ओर। H C L O four is stronger acid than H C L O three, ये दोबारा रिपीट हो गया, ये हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आप लोगों को पता है क्या है क्या नहीं है, तो हम आगे बढ़ रहे जाते हैं। Inter halogen compound are more reactive than halogens. Inter halogen compound जो होते हैं वो हैलोजन से मोर रिएक्टिव होते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। इंटर हैलोजन कंपाउंड हैलोजन से मोर रिएक्टिव होते हैं एक्सेप्ट फ्लोराइड, फ्लोराइन को छोड़कर, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। रीजन वो कह रहे हैं कि रीजन में कह रहे हैं they all undergoes hydrolysis giving halide ion derived from the smaller halogen and anion derived from larger halogen. यानी वो ये कह रहे हैं इसका रीजन ये है कि जब इनका हाइड्रोलिसिस किया जाता है, they all undergo hydrolysis giving halide ion, तो ये हैलाइड आयन देते हैं derived from the smaller halogen and anion derived from larger halogen. ये बात क्या ठीक है या नहीं, तो उसके लिए ये बात हम कहेंगे कि ये बात भी ठीक है कि होता क्या है कि जब हम इंटर हैलोजन कंपाउंड बनाते हैं तो हम M X X dash X X three dash type के बनाते हैं, जिसमें क्या होता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट को पीछे रखते हैं और आगे वाले हैलोजन को लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव को आगे रखते हैं। तो इसका मतलब है ये बात तो बिल्कुल ठीक आ रही है इसके हिसाब से, और ये भी ठीक आ रही है, लेकिन रीजन एसर्शन को एक्सप्लेन तो नहीं कर रहा, ये बात रिएक्टिविटी को डिसाइड नहीं करती है। तो जब ये बात रिएक्टिविटी को डिसाइड नहीं करती है तो इसका मतलब हम ऑप्शन में किसके साथ जाएँगे, यानी असर्शन भी ठीक है रीजन भी ठीक है, लेकिन रीजन राइट एक्सप्लेनेशन नहीं है असर्शन का, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट होगा, बी ऑप्शन के साथ जाएँगे, ठीक है। अब अगर हम इसका कहें कि इसका राइट रीजन क्या होना चाहिए, तो राइट रीजन होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर bond dissociation enthalpy X X dash की क्या होती है, कम होती है, जिसकी वजह से रिएक्टिव ज्यादा होते हैं, ठीक। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। Halogens are coloured, halogens generally coloured होते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है, मैंने अभी पिछला वीडियो में आपको बताया था, सारे हैलोजन्स के कलर बताए थे।
तो halogens molecule absorb some wavelength of visible light and electrons are promoted to higher energy molecular orbitals. और इलेक्ट्रॉन्स, देखिए जब कोई कंपाउंड का कलर इसलिए होता है क्योंकि जब वो लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी की ओर जाता है तो अपने वो हमारे विजिबल रीजन से होकर गुजरता है, और जब वो हमारे विजिबल रीजन से होकर गुजरता है तो जो कलर वो एब्जॉर्ब कर लेता है वो तो ठीक, और जो कलर वो एब्जॉर्ब नहीं कर पाता वही कलर उस कंपाउंड का बन जाता है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, एसर्शन भी ठीक है और रीजन एसर्शन का राइट एक्सप्लेनेशन है, इसलिए यहाँ ऑप्शन रहेगा ए। आगे बढ़ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। Chlorine gas bleaches the article permanently. Chlorine जो है आर्टिकल्स को परमानेंटली ब्लीच कर देते हैं, उसका रीजन ये दे रहे हैं chlorine is a strong, strong reducing agent, तो ये भी रिपीट हो चुका है। तो अभी हमने देखा था कि क्लोरीन स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट नहीं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो यहाँ रीजन गलत है, असर्शन ठीक है, सी ऑप्शन होगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये हम कर चुके हैं, आगे बढ़ रहे हैं। 14, H O F bond angle in H F O is higher than H O C L bond angle in H C L O, यानी एच ओ एफ का जो बॉन्ड एंगल होता है इन एच एफ ओ में हायर होता है, जबकि एच ओ सी एल का जो बॉन्ड एंगल होता है एच सी एल ओ में वो ज़्यादा होता है। आगे बढ़ रहे हैं, इसका रीज़न वो दे रहा है कि oxygen more electronegative than all halogen except fluorine. उसका रीज़न ये है कि ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ठीक है, सब हैलोजन्स के कंपैरिजन में, किसको, फ्लोरीन को छोड़कर। तो भैया पहले हम एसर्शन पर ही जाएं तो हमारा एसर्शन ही गलत है कि वो कह रहा है एच ओ एफ का जो बॉन्ड एंगल होता है, H O F bond angle in H F O, H F O is higher, नहीं जी ऐसा नहीं होता है। ये पहला ही हमारा एसर्शन बिल्कुल गलत है, और एसर्शन भी गलत है और रीज़न भी इसका और जो दिया हुआ है वो भी गलत है। तो यहाँ पर हम डी के साथ जाएंगे, assertion is incorrect, reason is also incorrect, ठीक है। तो आगे बढ़ रहे हैं, आगे देखते हैं next question 15, H I can not be prepared by the reaction of K I with concentrate H two S O four. तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारा डिस्कस हो गया है, लेकिन इसका रीजन इस बार दूसरा दिया है इन्होंने कि H I can not be prepared by the reaction of K I with concentrate H two S O four. H I नहीं बन पाता, तो अभी अभी बताया था कि के आई के साथ जब H two S O four treat करता है तो ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जो ये आयोडाइड को किस में कन्वर्ट कर देता है, आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है। और जब आयोडाइड आयोडीन में कन्वर्ट हो जाएगा तो वो एच आई बनाएगा ही नहीं, तो ये बात तो बिल्कुल ठीक है। H I has lowest bond strength among halogen acid, इसका रीजन वो दे रहे हैं क्योंकि इसकी लोवेस्ट बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है। देखो पहला एसर्शन ये बात ठीक है, एसर्शन जो उन्होंने दिया है ये बात ठीक है। उन्होंने कहा है एच आई की बॉन्ड लेंथ, देखो बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होती है, एच आई की बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होती है, मैंने बताया था बॉन्ड स्ट्रेंथ किस बात पर डिपेंड करती है, बॉन्ड लेंथ पर, साइज पर। और आयोडीन का साइज बहुत बड़ा होता है जिसकी वजह से बॉन्ड लेंथ काफ़ी ज़्यादा होती है, और जिसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी उसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी कम होगी, मीन्स बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होगी। तो एच आई की बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होती है हैलोजन एसिड में, ये बात बिल्कुल ठीक है। यानी यहाँ रीजन जो है वो ठीक है, एसर्शन है वो भी ठीक है, लेकिन रीजन एसर्शन का कोई मैच नहीं है, जिसकी वजह से एसर्शन रीजन दोनों राइट हैं, लेकिन रीजन एसर्शन का राइट एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसलिए हम राइट ऑप्शन के साथ जाएंगे बी के साथ, कि यहाँ पर बी होगा कि reason is not a correct explanation for assertion. तो नियर अबाउट 15 assertion reason हम लोगों ने डिस्कस किए, जिसमें से एक से दो रिपीट हो गए हैं। तो सिक्सटी फोर MCQs और near about thirteen to fourteen assertion reason जब हम एक ग्रुप से कर लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि इससे क्वेश्चन कोई बाहर आएगा, ठीक है। तो आप इस वीडियो को दोबारा देखिए, अच्छे से देखिए, पिछली वीडियोस को रिवाइज कीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.